हेलो फ्रेंड्स, कुक विट टेस्ट चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है आज हम बनाएंगे वेज फ्राइड राइस इस टाइल से फ्राइड राइस आप भी जरूर बनाएं आपको भी भूती पसंद आएंगे इसके लिए हमें चाहिए एक कप बोईल्ड राइस, प्याज बरीक कटा हुआ, लसन बरीक कटा हुआ, हरी मेच बरीक कटी हुई, अदरक लसन का पेस्ट, गाजर बरीक कटी हुई, शिमला मेच बरीक कटी हुई, हरा धनिया बरीक कटा हुआ, एक छोटा चमच निम्बू का रस, कुकिंग गोईल, एक प्रेज पत्ता, एक फूल, चार पाच दाने काली मिर्च, जीरा, दो तीन लोंग, सरसो, दालचीनी का टुकडा, नमक स्वादा नुसार, आदा छोटा चमच काली मिर्च पाउडर, आदा छोटा चमच हल्दी पाउडर. शिम्ला मिर्च, गाजर, प्याज, लसन और हरी मिर्च को बरीक बरीक काट लें, अदरक और लसन का पेस्ट बना लें, हरे धनिये को बरीक काट लें, सबसे पहले हम चावल को बॉइल करेंगे, बॉइल रैस की रेसिपी देखने के लिए आप हमारी वीडियो देख सकते हैं, अब हम इसे तड़का लगाएंगे, पैन में कुकिंग ओएल डालें, जब ओएल हमारा गरम हो जाए तब इसमें खड़े मसाले डालें, सरसो के दाने डालें, बरी कटा हुआ लसन डालें, बरी कटी हुई हरी मिर्च डालें, बरी कटे हुए प्याड डालें, और प्याज को पिंक होने तक भूनें, जब प्याज का कलर हलका सा पिंक होने लगे, तब इसमें अधरक लसन का पेस्ट डालें, एक दो मिनटे से भूनें, जिस्से की अधरक और लसन का कच्चा पन चला जाए, अब इसमें बारी कटी हुई गाजर और बारी कटी हुई शिम्ला मिर्च डालें, सबजियों की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकोर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, और आप इसमें और भी वेजिटेबल्स एड़ कर सकते हैं, जैसे की बीन्स, मटर, सबजियों को फ्राई होने तक भूनें, राईस हमारे बॉइल हो गए हैं, और सबजिया भी हमारी फ्राई हो गई हैं, अब इसमें हम राईस डालेंगे, स्वादा नुसार नमक डालें, फल्दी पाउडर डालें, और काली मिच पाउडर डालें, सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करें, बरी कटा हुआ हरा धनिया डालें, निम्बू का रास डालें, मिक्स करें, वेजिटेबल पुलाव खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, इस ट्राइल से वेजिटेबल पुलाव आप भी जरूर बनाएं, खाएं और हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के भी शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, थैंक्स फॉर वाचिंग, गुड़ बाई, आप हमारी ये वीडियो भी देख सकते हैं,